ओम, नमा, शिवाय, साथियों, हमारे जीवन में भगवान शिव का अहम भूमिका है, भगवान शिव हमारे जीवन से जुड़े शुब और अशुब समय आने से पहले कुछ संकेत देते हैं, तो साथियों भगवान शिव के द्वारा दिये गए शुब संकेत के बारे में जान क्योंकि अच्छा समय आने से पहले भोलेनाथ ऐसे संकेत देते हैं। जिनके माध्यम से भगवान हमें भविश्य की घटनाओं की और संकेत देते हैं। लेकिन हम इन संकेतों को समझ पाने में असमर्थ रहते हैं। इसका ये मतलब नहीं है कि हम संकेतों को समझ नहीं सकते हैं। अगर थोड़ा सा प्रयास किया जाएं तो भगवान द्वारा दिखाए गए इन संकेतों को आसानी पूर्वक समझा जा सकता है। यहां तक कि जोतिश शास्तर, वास्तु शास्तर, सामुदरिक शास्तर ऐसी ही कुछ विधाएं हैं जिनके प्रयोग से हम जीवन में आ रहें संकटों के रुख मोर सकते हैं। तकलीफ होने पर लोग इन शास्त्रिय उपायों का प्रयोग करते हैं, लेकिन आज जो हम आपको बताने जा रहे हैं, उसे जानने के बाद आप भी इन कामों को करने से पहले हजार बार सोचेंगे, और कभी करने के बारे में नहीं सोचेंगे, क्योंकि अगर ये काम आप करने क सोचे भी तो एक बार जरूर सोच लें, आपके साथ क्या हो सकता है, वर्तमान समय में भी पूजा पाठ करने की परंपरा को निभाया जा रहा है, ऐसा माना जाता है कि पूजा करने से व्यक्ति की सभी मनोकामनाएं पूरी होती है, पूजा करने से मन की शांती प्राप्त हो पुर्षा समय आने से पहले भूले नाथ देते हैं यह संकेट आईए इसके बारे में जानते हैं इससे पहले चैनल में नए हैं तो विडियो को लाइक करे और चैनल को सब्सक्राइब जरूर करे साथी बेल आइकन को जरूर दबाए ताकि आगे भी हमारे विडियो की आपको सबसे पहले मिले, तो साथियों आए जानते हैं संकेत कौन से हैं, भगवान शिव कहते हैं, सोकर उठने के बाद मन का प्रसंद रहना, आपके साथ भी कई बार, ऐसा होता होगा कि जब आप सोकर उठते होंगे, तो आपका मन बहुत ही प्रसंद रहता होगा, और चहरे पर चमक आ जाती है। यदि इस तरह के संकेट दिखाई देते हैं तो इस बात का प्रतीक है कि जल्दी ही आपके अच्छे दिन की शुरुआत होने वाली है और सफलता आपके कदम चुमने वाली है। हस्ता हुआ बच्चा दिखाई देना। भोलेनात कहते हैं यदि आप किसी महत्वपूर्ण काम से बाहर जा रहे हूं और आपको रास्ते में हंसता हुआ बच्चा दिखाई दे तो ये इस बात की तरफ इशारा करता है कि आप जिस काम के लिए जा रहे हैं उसमें आपको सफलता मिलेगी। इसके बाद पशुपक्ष में बच्चे को जन्म देती हैं इस बात का संकेत है कि जल्द ही आपको कोई शुब समाचार मिलने वाला है। सुबह सुबह लक्षमी मिलना यदि आपको सुबह उठते ही परिवार के किसी सदस्य से या फिर किसी अन्य जगह से धन की प्राप्ती होती है तो ये बहुत शु मारा करता है कि जल्द ही आपको बड़ी सफलता हासिल होने वाली है साथ ही आपको धन लाब भी होने वाला है और इसके बाद अगर आपको भरा हुआ बरतन दिखाई दे भगवान शिव कहते हैं यदि आप किसी काम से बाहर जा रहे हो और आपको रास्ते में पानी से भरा ह गड़ा दिखाई दे तो ये अत्यंत शुभ माना जाता है ये इस बात की तरफ संकेत करता है कि आप जिस भी काम के लिए जा रहे हैं उस काम में आपको सफलता मिलेगी तो साथियों इस वीडियो में बस इतना ही वीडियो अच्छी लगी है तो दोस्तों के साथ जरूर शे नियवाद